होश में आ जाओ, ये संख्या में बहुत सारे, जिस दिन ये उठ करके तुम्हारे सामने खड़े हो गए ना, तो तुम्हारे शरीर पर जो ये चमक आ रही है, जो तुम्हारे मुंह में बत्तीस दांत हैं और जो जवान तुम्हारी फुटफुड़ा रही है कि हम संविधान बदल देंगे, ये बहुजन समाज के लोग इस देश के 140 करोड़ आदिवासी, इस देश के अंदर एस सी, ओ बी सी, महिलाएं, इस देश में जो 140 करोड़ की आबादी है जिसको सम्मान स्वाभिमान संविधान से मिलता है, वो आपके शरीर पर अगर एक एक उंगली भी टच करेगा ना तो तुम जमीन के कई कई फीट नीचे दबा दिए जाओगे। ये वो लोग हैं जब बाबा साहब अंबेडकर के जो साले थे ना, वो उस समय बाबा साहब से नफरत करते थे। अब उन सालों की जो औलादें पैदा हो गई हैं, अब वो औलादें बाबा साहब की तस्वीरों से नफरत करती हैं, क्योंकि अब उनके फूफा तो बचे नहीं हैं यहाँ दुनिया में है नहीं, तो उनकी तस्वीरों से नफरत करते हैं और उन्हीं पर खुन्नस निकालते हैं, गुस्सा उतारते हैं, क्योंकि बाबा साहब का लिखा मिटा नहीं सकते। यदि बाबा साहब का लिखा कानून मिटा सकते तो बाबा साहब की तस्वीरें तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती, मूर्तियाँ तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती, बाबा साहब को गाली देने की जरूरत नहीं पड़ती, उनकी तस्वीरों पर कालिक पोतने की जरूरत नहीं पड़ती। अंबेडकर को मानने वाले लोगों को, जो अम्बेडकरवादी लोग हैं, उनसे नफरत और घृणा करने की जरूरत नहीं पड़ती, उनके खिलाफ झूठे मुकदमे लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। इन्हें पता है कि हम इस संविधान की काट काट ही नहीं पाते। बाबा साहब इस तरह का कलम चला कर गए हैं कि इनसे इससे अच्छी कलम चल नहीं पा रही है और ये भ्रष्ट।
पंद्रह अगस्त को यह बयान आया था देवराय का, लेकिन उसके बाद से जितने भी हम लोगों से बात कर रहे हैं वो कोई एस सी एस टी लोग बात कर रहे हैं संविधान को लेकर कि संविधान नहीं बदलना चाहिए। आपको जरूरत क्यों पड़ी है संविधान को बचाने की? एक सौ चालीस करोड़ लोग हैं इस देश में। तो
भैया एक बात बताइए, पूरे देश में आप क्या समझते हैं कि सबका जो लेवल होगा सोचने का, बोलने का, 140 करोड़ लोगों का एक जैसा होगा क्या? आपके भी घर में चार पांच बच्चे होंगे, चार पांच पांच सदस्य होते हैं तो पांचों सदस्य नेतृत्व करने की क्षमता नहीं रखते हैं। हम जो बोल रहे हैं 140 करोड़ की जनता की आवाज़ बोल रहे हैं, हम किसी तीन परसेंट उन लोगों की नहीं बोल रहे जो चुटिया रख के लोगों को हाथ देख के या गृह राशि या भविष्य देख करके लूटते ठगते हैं। ये जो बयान देते हैं अनर्गल, ये वो लोग हैं जो भविष्य में विश्वास रखते हैं, जो मोक्ष में विश्वास रखते हैं, जो आत्मा परमात्मा में विश्वास रखते हैं। हम वो लोग हैं जो संविधान में विश्वास रखते हैं, जो अदालतों में विश्वास रखते हैं, जो आ, कानून न्याय व्यवस्था में विश्वास रखते हैं। तो हम उन लोगों की आवाज़ बनकर यहाँ बोल रहे हैं। आप अगर सोचेंगे 140 करोड़ लोग बोलने शुरू कर देंगे तो फिर सुनने वाला कौन होगा, समझने वाला कौन होगा, उस पर चलने वाला कौन होगा? तो आप इसको ये मत सोचिए कि हम बोल रहे हैं तो ये ये क्या कहते हैं, वो आ, वो पूछता है अर्नब गोस्वामी के पूछता है भारत और बकता है वो अकेला और पीछे से आड़ लेता है पूरे भारत की। तो ऐसे लोगों की तरह अनर्गल चीज़ें नहीं कर सकते हम। हम संविधान में विश्वास रखते हैं और ये बात याद रखना, जिस दिन संविधान नहीं होगा ना उस दिन तुम्हारी सुरक्षा भी खत्म होगी। तुम ये सोच रहे हो संविधान खत्म करके इन लोगों की सुरक्षा खत्म कर दें।
भारत का संविधान है वो हर भारतीय के लिए काम करता है, हर भारतीय को अधिकार देता है। जब संविधान को हटाने की बात हो रही है देश में, तो ऐसे में ये ब्राह्मण, वैश्य और जो क्षत्रिय है, कोई भी आगे नहीं आ रहा संविधान को बचाने के लिए।
लेकिन ये ये एक एहसान फरामोश लोग हैं, ये एहसान फरामोश लोग हैं और इन एहसान फरामोश लोगों को संविधान एक जवाब देता है। संविधान उनकी भी सुरक्षा करता है जो संविधान के खिलाफ खड़े हैं। यही संविधान की खासियत है। संविधान उनको भी सुरक्षा देता है। अगर उनके ऊपर कोई आज एट्रोसिटी होती है तो उस एट्रोसिटी के लिए वो कोर्ट जाएंगे, कानून के पास जाएंगे और ना कि किसी द...
धर्म के पास जाएँगे। तो संविधान उनकी भी सुरक्षा करता है जो संविधान से नफरत करते हैं और संविधान को हटाने की बात करते हैं।
तो संविधान को बचाने के लिए क्यों आगे नहीं आ रहे हैं?
उनका जमीर गवाही नहीं देता, क्योंकि पहले से वो असमानता में जीते आए हैं ना, तो उनके अंदर जो वो जूझ रहे हैं, क्योंकि वो अपनी मानवता को मार चुके हैं। वो मानवता समानता जगाने के लिए उन्हें बड़ी तकलीफ हो रही है, क्योंकि बराबरी करने के लिए लोगों के बराबर खड़ा होना होगा, लोगों के सामने नजरें मिलानी पड़ेंगी, जो वो मिलाना नहीं चाहते, क्योंकि वो बहुत सारे कुकर्म कर चुके हैं पहले। अब वो उस समाज के सामने खड़े होने में हिचकिचाते हैं, डरते हैं।
हम सोशल मीडिया पर देखते हैं कि नया संविधान बन चुका है, उसकी फोटो वायरल होती रहती है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि इन्होंने लिख कर रख रखा हो संविधान और उसको लागू कर दिया आनन फानन में।
देखिए, आनंद फानन में लागू कर दिया तो क्या देश के लोगों को बिल्कुल आप लोग अब ये समझ रहे हैं कि वो रोटी खाना छोड़ देगा? वो खाना खाता है, दो वक्त की रोटी खाता है, तो उसके अंदर इतनी सूझ है, इतनी बूझ है कि वो घर के अंदर अगर रह रहा है तो वो सुरक्षा से सुबह से लेकर शाम तक के क्रियाकलाप कर रहा है। यदि वो बाजार में सब्जी लेने जा रहा है और उसको कोई टोक नहीं रहा, टोक नहीं रहा, मार नहीं रहा, पीट नहीं रहा, ये संविधान उसको हक दे रहा है। ये सारे संविधान हक दे रहा है। महिलाओं के साथ यदि अपराध होता है तो महिलाएं अदालत जाकर के जो न्याय प्राप्त करती हैं वो न्याय महिलाओं को अदालतों से मिला है और वो ताकत भी अदालतों से मिली है। अगर पति मारता है, पीटता है, अगर उसे लगता है कि मेरा जीवन यहाँ पर सुरक्षित नहीं है तो वो तलाक ले सकती है। यदि कुछ महिलाओं को बच्चे नहीं पैदा हो रहे हैं, वो बच्चों को गोद ले सकती है, तो संविधान की बदौलत ले सकती हैं। तो ऐसे लोगों को ये सोच रहे हैं कि जो सत्तर सालों से संविधान का जो स्वाद चख रहे हैं, उन लोगों को आप जबरन जो है फिर से मनुस्मृति की आग में ठूंस देंगे। वो उस आग में जाने से पहले तुम्हें तुमसे सामना करना पसंद करेंगे। अभी ये मत सोचना कि मनुस्मृति लौट के आएगी। वो जमाना और था कि वो समाज गुलाम था और तुम्हारी गुलामी स्वीकार कर ली, वो भी आसानी से नहीं की होगी। अब तुम ये सोच रहे हो फिर से हम गुलाम बनाएंगे, होश में आ जाओ, ये दोबारा से गुलाम होने वाले नहीं है। ये मरने को तैयार है लेकिन ये गुलाम होने को तैयार नहीं है।
लेकिन इक्कीसवीं सदी में जी रहा है भारत जो है, संविधान की कॉपी जलाई जाती है, बाबा साहब की तस्वीर जला दी जाती है और दलितों को भी खुलेआम जला दिया जाता है। ये कैसा अमृतकाल देखती हैं आप?
देखिए, ये वास्तव में कुछ हद तक अगर हम कहें तो सुधार हुआ है, लेकिन जब मोबाइल नहीं था, कैमरा नहीं था, हर जगह लोगों की जो सूचनाएं हमें मिल नहीं पाती थी, तब इससे भी ज़्यादा बुरा हाल होता था। इतना बुरा हाल होता था, इतना बुरा हाल होता था कि गांव के गांव में ऐसी कोई महिला नहीं बचती थी जिसका शोषण एक बार या दो बार जो शिकार न बनी हो। तो ऐसे हालातों में महिलाएं कभी बोल नहीं पाती थी। आज संविधान की बदौलत महिलाओं में हिम्मत आ रही है, वो बता देती हैं, वो डरती नहीं है। उन्हें लगता है कि कोर्ट चला जाएगा, मुझे हिम्मत मिल जाएगी, मेरा केस कोर्ट चला जाएगा, मैं जाके लड़ूंगी, मैं डरूंगी नहीं। और जिन लोगों को इस तरह की घटनाओं की वीडियो, फोटोज और ये सब आते हैं और समाज उनके लिए आवाज़ उठाता तो उनमें भी हिम्मत आ जाती है कि हम लड़ेंगे।
ठीक है, लेकिन हरियाणा के उकलाना गांव में बाबा साहब की तस्वीर पहले कूड़े पे खड़ी करी, फिर उसमें जो है आग लगा दी गई। ये कौन लोग हैं, कहाँ से आते हैं जो बाबा साहब को बर्दाश्त नहीं कर पाते?
ये वो लोग हैं जब बाबा साहब अंबेडकर के जो साले थे ना, वो उस समय बाबा साहब से नफरत करते थे। अब उन सालों की जो औलादें पैदा हो गई हैं, अब वो औलादें बाबा साहब की तस्वीरों से नफरत करती हैं, क्योंकि अब उनके फूफा तो बचे नहीं हैं यहाँ, दुनिया में है नहीं, तो उनकी तस्वीरों से नफरत करते हैं और उन्हीं पर खुन्नस निकालते हैं, गुस्सा उतारते हैं, क्योंकि बाबा साहब का लिखा मिटा नहीं सकते। यदि बाबा साहब का लिखा कानून मिटा सकते तो बाबा साहब की तस्वीरें तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती, मूर्तियाँ तोड़ने की जरूरत नहीं पड़ती, बाबा साहब को गाली देने की जरूरत नहीं पड़ती, उनकी तस्वीरों पर कालिक पोतने की जरूरत नहीं पड़ती, अंबेडकर को मानने वाले लोगों को, जो अम्बेडकरवादी लोग हैं, उनसे नफरत और घृणा करने की जरूरत नहीं पड़ती, उनके खिलाफ झूठे मुकदमे लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। इन्हें पता है कि हम इस संविधान की काट काट ही नहीं पाते। बाबा साहब इस तरह का कलम चला कर गए हैं कि इनसे इससे अच्छी कलम चल नहीं पा रही है और ये फ्रस्ट्रेशन में ये सब काम कर रहे हैं।
सबसे ज़्यादा प्रतिमाएं बाबा साहब की तोड़ी जाती हैं, गाली दी जाती हैं, ऐसा क्यों है? कौन लोग हैं ऐसा बाबा साहब को ये क्यों बर्दाश्त नहीं कर पा रहे देश में?
देखिए, ये वही आ, क्या कहूँ मैं, आ, ऐसे लोगों के बारे में शब्द भी कम पड़ जाते हैं कि जितनी इनके प्रति आ, कानूनी कार्रवाई हो या सामाजिक इनको अपराधी माना जाए। आप इस समाज में एक तरह का उन्माद पैदा कर रहे हैं। जिन लोगों को संविधान में विश्वास है और पूरी दुनिया आज लोकतंत्र की ओर बढ़ रही है, वहां तुम लोकतंत्र से नफरत कर रहे हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने बाबा साहब को ना पढ़ा है, ना समझा है, ना जाना है। बस इन्हें किसी ने बता दिया कि डॉक्टर अंबेडकर बहुत बुरी चीज़ है और डॉक्टर अंबेडकर ने बहुत गलत किया है, तुम्हारा हक अधिकार खा करके इन कमजोरों को दे दिया, तो इनके दिमाग में वही सनक बैठी हुई है और ये पागलों की तरह पागल सांड हो जाता ना, जेबड़ा तोड़ के भाग जाता, तो ये वही पागल लोग हैं। इन सारे लोगों का एक ही इलाज है, इनको पकड़ो और जेल में डालो और सुबह शाम पचास पटे मशीन में नाप करके इन पर बजाय चले जाओ।
बाबा साहब के संविधान की वजह से जो है एक सौ इकतीस दलित सांसद हैं, ग्यारह सौ करीब विधायक हैं जो सदन में पहुंचते हैं और विधानसभा में पहुंचते हैं। संविधान को बचाने के लिए उनमें से कोई भी अभी तक आगे नहीं आया है।
जितने भी लोग संविधान का विरोध करते हैं वो, और जितने भी इस देश के एक सौ इकतीस एस सी, एस टी और ये ओबीसी जितने भी सांसद हैं रिजर्व सीटों के, मैं आज यहां से मांग करती हूं राजनीतिक आरक्षण खत्म होना चाहिए, क्योंकि ये और वो जो विरोध करते हैं सारे एक जैसे हैं। जब ये समाज की लड़ाई ही नहीं लड़ रहे हैं तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के कम्युनल अवेयर की हत्या करके इनको राजनीतिक आरक्षण जो दिया है, इस राजनीतिक आरक्षण की समीक्षा होनी चाहिए और राजनीतिक आरक्षण की समीक्षा करके ये देखना चाहिए कौन सा नेता अपने समाज की बात कर रहा और कौन सा नहीं कर रहा, और यदि ये नहीं कर रहे हैं तो राजनीतिक आरक्षण खत्म होना चाहिए, पूरा बहुजन समाज मांग करे, क्योंकि ये नेता आपके किसी काम के नहीं रहे हैं। ये नेता दलाल बन गए बीच में, ये बीच में ब्रोकर बन के आपका सौदा करते हैं और पार्टियां आपको दिखाती हैं कि आपका नेता है, देखिए हमने तो आपके नेता को टिकट दे दिया, आपके आदमी को टिकट दे दिया, और इनको शोषण करने का एक सामान बना रखा, यानी कि कुल्हाड़ी में लकड़ी हमारे ही उसको डाल रखी है और वो, वो उसी को काट रहा है। तो राजनीतिक आरक्षण खत्म होना चाहिए और ये हर हालत में खत्म होना चाहिए। आज ये राजनीतिक आरक्षण अभिशाप बन चुका है और बाबा साहब को कुछ ही समय बाद ये बात समझ में आ गई थी कि राजनीतिक आरक्षण का नुकसान ये होगा कि ये दलाल चमचे।
और बिकाऊ नेताओं को और जो रबर स्टैंप होंगे, जो गूँगे होंगे, बोलते नहीं होंगे, ऐसे लोगों को, समाज विरोधी लोगों को एससी का टिकट दे करके अपनी पार्टियों में गुलाम बनाएँगे, चमचे बनाएँगे। और आज वही चीज इन नेताओं ने साबित कर दी कि जितने बैठे हुए हैं, मुझे नहीं लगता कि संसद में कभी कोई बोलता होगा। कभी किसी ने बोल दिया हो तो वो उसी भाषण को लेकर घूमता फिरता रहता, यदि बोलता है तो वो उसका टिकट काट दिया जाता, वो ये डरता कि मेरा टिकट कट जाएगा। अरे टिकट कटना जरूरी है तुम्हारा, तुम्हारा पूरी जीवन भर टिकट कटना जरूरी है। इस समाज से कोई भी जो एससी का या ओबीसी का एसटी का रिजर्वेशन लेकर के नेता बनना चाहता है तो उस नेता को पहला घर में बिठाओ और उससे पूछो क्या तू हमारे काम करेगा, और अगर नहीं करेगा तो तू हमारे पास वोट लेने क्यों आता है। ये राजनीतिक आरक्षण खत्म होना चाहिए।